और क्या हाल चाल भाई लोग, तो आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं Android 12 के नए फेशियल एक्सप्रेशंस वाले फीचर के बारे में, जिससे कि आप अपने एंड्रॉयड smartphone को अपने फेशियल एक्सप्रेशंस के थ्रू कंट्रोल कर सकते हैं। तो बिना टाइम वेस्ट किए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो यहाँ पर वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरा आपसे एक इंपॉर्टेंट रिक्वेस्ट है कि अगर आपको इस वीडियो में कोई भी प्रॉब्लम हो या आपको इस वीडियो के रिलेटेड कोई फीडबैक देना हो तो मुझे प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि मैं अपने वीडियोज़ को कंटिन्यूसली इंप्रूव करना चाहता हूं और आपको एक बेटर कंटेंट प्रोवाइड करना चाहता हूं। अब हम चलते हैं अपने टॉपिक की ओर। तो यहाँ पर जो है गूगल जो है Android 12 में एक नया फीचर, नया एक्सेसिबिलिटी फीचर, जिससे कि आप अपने फेशियल एक्सप्रेशंस के थ्रू, जैसे कि माउथ ओपन या अपने आइज़ को रेज करके या लेफ़्ट लुक करके, यानी लेफ़्ट दिख के, या अपने आइज़ को लेफ़्ट करके या राइट करके अपने smartphone को कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये फेशियल एक्सप्रेशन वाले features आपको बहुत सारे ऐप्स में देखने को मिलने वाले हैं। और आप जो है मान लीजिए कि आपको अपने smartphone के फ्लैश लाइट को ऑन करना हो तो सिंपली आप क्या कर सकते हैं कि आप आइज़ को रेज कर सकते हैं। बहुत सारे आपको जो है फेशियल एक्सप्रेशंस वाले फीचर मिलने वाले हैं। तो यहाँ पर जो है इस features के बहुत सारे एडवांटेजेस हैं और बहुत सारे डिसएडवांटेजेस भी हैं, लेकिन यहाँ पर ये जो फीचर है वो पूरी तरह से रोल आउट नहीं हुआ है। अभी ये आपको एंड्रॉयड के beta स्टेज में मिलने वाला है और बाद में मतलब कि जो है इसी साल कुछ महीनों बाद आपको ये ऑफिशियली Android 12 में देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर इस features के बहुत सारे एडवांटेजेस भी हैं, इसके साथ साथ डिसएडवांटेजेस भी हैं। इसका एक रिमार्केबल फीचर ये भी है कि जब आपका कैमरा यूज में होगा तो आपके एंड्रॉयड smartphone में ऊपर आपको शो करेगा नोटिफिकेशन कि आपका कैमरा यूज़ में है। तो अब हम चलते हैं और इसके एडवांटेजेस और इसके डिसएडवांटेजेस के बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहला एडवांटेज है कि यह बहुत कम टाइम लेता है। अगर आप किसी भी वॉइस कमांड का यूज करते हैं तो वहाँ पर आपको वॉइस कमांड देना होता है, जिससे कि आपका ज़्यादा टाइम लगता है। लेकिन फेशियल एक्सप्रेशन अगर आप शो करते हैं तो वहाँ पर बहुत कम टाइम लेता है और आपका टाइम बचता है। और यहाँ पर अनलाइक जो है वॉइस कमांड जिसमें कि आपको बोलना पड़ता है, ये बिल्कुल ही एक साइलेंट फीचर है जिससे कि आप अपने फेशियल एक्सप्रेशंस को सिर्फ दिखा के, आपको कुछ बोलना वोलना नहीं है, आपको सिर्फ फर्स्ट अपने फेशियल एक्सप्रेशन दिखाना है, जैसे कि माउथ ओपन करना है या आप लेफ्ट दिख सकते हैं, यानी कि लुक लेफ्ट कर सकते हैं, या अपने आइज़ को रेज कर सकते हैं, जिससे कि आप किसी भी सेटिंग को ऑन कर सकते हैं विद इन अ सेकेंड। तो एक बहुत ही साइलेंट फीचर है और आपको कोई आपको आवाज़ नहीं देना है अपने smartphone को, जिससे कि आपका काम और भी ज़्यादा आसान हो जाता है। और यहाँ पर आप बहुत सारे features को within a second, within a millisecond भी ऑन कर सकते हैं, जिस, जिससे कि आपका टाइम बहुत ज़्यादा बचता है। तो ये सारे इसके एडवांटेजेस थे। लेकिन यहाँ पर डिसएडवांटेजेस में ये भी हैं कि अगर आपके smartphone में अगर आपको फेशियल एक्सप्रेशंस के थ्रू जो है आपको एंड्रॉयड smartphone को कंट्रोल करने का ऑप्शन मिल गया तो हो सकता है कि प्राइवेसी इशू आ जाए, यानी कि आपको पता ही नहीं चलेगा कि आपके smartphone का कैमरा कब यूज हो रहा है और कब नहीं यूज हो रहा है। आपका smartphone का कैमरा बैकग्राउंड में भी यूज हो सकता है, लेकिन गूगल ने कहा है कि जब आपका कैमरा यूज होगा तो हम आपको एक नोटिफिकेशन शो कर देंगे जिसमें बताया जाएगा कि आपका कैमरा यूज हो रहा है या नहीं हो रहा है। यहाँ पर जो है ये ज़्यादा बैटरी कंज्यूम करेगा, क्योंकि अगर मान लीजिए कि ये आपके smartphone कैमरा में, अगर आपके smartphone कैमरा में बैकग्राउंड में रन करता है हमेशा कैमरा, मतलब कि आपका कैमरा अगर हमेशा बैकग्राउंड रन करता है तो ऑब्वियस सी बात है कि आपका जो बैटरी की खपत है वो ज़्यादा होगी, यानी कि बैटरी जो है बहुत जल्दी आपका ड्रेन होगा और यहाँ पर आपके smartphone की परफॉर्मेंस भी लूज़ होगी। बाय द वे बताइए कैसा लगा वीडियो, और अगर आपको कोई वीडियो अच्छा लगता है तो कल इस वीडियो को लाइक और मेरे चैनल पर नहीं आए हैं तो सब्सक्राइब करें तो बिल्कुल ना भूलें, साथ में उस बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। आप मुझे इस चैनल पर यह भी बता सकते हैं कि आपको इस चैनल पर किस टाइप की वीडियो चाहिए और मुझे इस चैनल पर किस टाइप की वीडियोज बनानी चाहिए। मैं मिलता हूं आपको अपने अगले वीडियो में। Thank you and bye bye.